Hello friends, my name is Rahul Jha और Hindiworld में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आप अनलिमिटेड डाटा को recover कैसे कर सकते हैं, चाहे वो डाटा पेन ड्राइव का हो, चाहे वो मेमोरी कार्ड का हो, चाहे पीसी के हार्ड डिस्क से हो, चाहे सीडी से हो, कहीं से भी हो, आप डाटा को recover कैसे कर सकते हैं। तो अगर आप सीखना चाहते हैं कि डाटा को recover कैसे कर सकते हैं तो फिर आप हमारा वीडियो एंड तक देखते रहिए। और हम आपको एक बात और बता दें कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप यहाँ से हमारे चैनल को क्लिक करके जो है सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आपको ये सब्सक्राइब कर लेना चाहिए क्योंकि हम इस पर इंटरनेट टेक्नोलॉजी, मोबाइल्स, अपना सीएससी आदि से जो है रिलेटेड वीडियो को यहाँ पे अपलोड करते रहते हैं, ठीक है। तो आइए हम सीख लेते हैं कि अनलिमिटेड उस डाटा को recover कैसे कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री। तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होता है। तो वो सॉफ्टवेयर हम कहाँ से डाउनलोड करते हैं, तो आइए हम आपको बता देते हैं। तो उसके लिए एक वेबसाइट ओपन करनी है हमें। ये देख सकते हैं, ये है वो वेबसाइट cgssecurity.org, ठीक है। तो मैं इसे दिखा देता हूँ इस वेबसाइट को। ये देख सकते हैं आप cgssecurity.org, ठीक है। इस वेबसाइट पे आप वेबसाइट को आपको ओपन करनी है। जैसा जैसे आप इस वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं तो देखिए ये ऑप्शन आता है टेस्ट डिस्क 7.0 डाउनलोड, ठीक है। ये जो सॉफ्टवेयर है टेस्ट डिस्क का, इसको आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। इस, इस वेबसाइट की जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां से इसे डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। तो मैं इस पर क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेता हूँ, आपको भी इसे डाउनलोड कर लेना चाहिए, ठीक है। तो ये लाइनक्स में भी है, मैक ओ एक्स में भी है और विंडोज़ में भी है, ठीक है। तो मुझे विंडोज़ में चाहिए, मैं विंडोज़ में से डाउनलोड कर लेता हूँ। ये चूँकि रार फाइल में या जिप फाइल में आएगी, ठीक है। तो मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। इसे मैं इसे डाउनलोड कर, हमने इसे चूँकि पहले से डाउनलोड करके रखा है तो ये देखिए हमारे डेस्कटॉप पे है, ठीक है। तो आपको डाउनलोड करके इसे कर लेना है, ठीक है। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैं इसको ओपन करता हूँ तो देखिए इसमें एक ऑप्शन है, आप देख सकते हैं ये ये जो ऑप्शन है, ये ये देख सकते हैं एक फ़ाइल है कैप्टोरिक बिन के नाम से। ये देखिए, ये कैप्टोरिक बिन को जो है आपको क्लिक करना है। इस पर आप डबल क्लिक कर लेते हैं, इसे ओपन कर लेते हैं, ठीक है। जैसे ये कैप्टोरिक बिन पे हम क्लिक करके इसे ओपन करते हैं तो देखिए ये पेज खुल जाता है हमारे सामने। अब इसमें हमें जिसका भी डाटा Recover करना है, जिस ड्राइव का, चाहे पेन ड्राइव का करना हो, चाहे सी ड्राइव का करना हो, चाहे मेमोरी कार्ड का करना हो, चाहे इसकी हार्ड डिस्क का करना हो, कहीं का भी करना हो, हम इसे ऊपर से सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये सारी ड्राइव्स आ गई और यहाँ पे एक्सटर्नल जो भी आप डिवाइस लगाएंगे वो भी यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। तो चूँकि मुझे, मैं अभी आपको ड्राइव से ही करके बता देता हूँ। तो ये एफ ड्राइव का मुझे डाटा Recover करना है तो मैं एफ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए मैंने एफ सेलेक्ट ड्राइव, एफ डिवाइस को, सॉरी एफ जो है ड्राइव को सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं क्या करता हूँ कि इसके बाद हमें इसके जो भी हमें इससे जो Recover करना है, जो भी डाटा Recover करना है, तो उसको हम उसके जो एक्सटेंशन को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये लिखा हुआ फाइल फॉर्मेट, इस पर हमने क्लिक करा तो उसका फॉर्मेट जो है सिलेक्ट कर लेते हैं। तो रीसेट करते हैं हम और हमें इसमें क्या है वीडियोस को करना है। तो मैं वीडियोस पे आता हूँ।
देखिए ये दिया हुआ है movies M P four three G B, इसमें इसमें से वीडियो को इसको सिलेक्ट कर लूँगा और ओके पे क्लिक कर दूँगा, ठीक है। अब इसके बाद हमें करना क्या है, सेकंड ऑप्शन के ये बोल रहा है कि जो आप recover करेंगे वो किस ड्राइव में जाए, ठीक है, तो वो हमें सेलेक्ट करना है। तो इस ब्राउज पे हम क्लिक कर देते हैं और ये फाइल खुल के आ गई है। हमें इसे सी ड्राइव में करना है तो सी पे हमने क्लिक करा और सिलेक्ट कर दिया, ठीक है। अब जो भी हम recover करेंगे वो हमारी सी ड्राइव में चला जाएगा। इसके बाद हम सर्च पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। जैसे हमने सर्च पे क्लिक करा तो ये देखिए स्टार्ट हो गया है recover करना, ठीक है। ये जो है प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गई है और देख सकते हैं ये यहाँ पे हंड्रेड परसेंट तक होती है, ठीक है। ये देख सकते हैं आप जो फाइल recover होना स्टार्ट हो गया है, ये फोर सिक्स एट फाइल जो है recover हो रही हैं। तो मैं इसे स्टॉप कर देता हूँ अब, क्योंकि ठीक है। अब मैं दिखा देता हूँ आपको सी में ये कहाँ आई है। तो ये सी ड्राइव मैंने ओपन करा और ये देखिए ये आ गया है, ठीक है, ये आ गया है। मैंने इसे ओपन करा तो ये देख सकते हैं ये जो फाइल्स हैं ये recover होके यहाँ पे आ गई हैं। तो आप ऐसे कितनी भी फाइलों को जो है recover कर सकते हैं, अनलिमिटेड डाटा को recover कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री, ठीक है। तो इस तरीके से आप recover कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। और दोस्तों अगर आपको कोई दिक्कत होती है इस सॉफ्टवेयर को ऑपरेट करने में, ठीक है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए, हम उसका आपको जो है सॉल्यूशन बता देंगे, ठीक है। Thank you.